नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत अध्यादेश को लेकर। जी हां, एक और जहां अध्यादेश के खिलाफ दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal सड़कों पर हैं, तो वहीं दूसरी तरफ देखा जा रहा है कि इसी अध्यादेश के सहारे BJP ने दिल्ली में मजबूत पकड़ बना रखी है। हालांकि देखा गया कि हाल ही में पटना में जो विपक्षी पार्टियों की बड़ी बैठक हुई, इस बैठक में दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने अध्यादेश को लेकर जो बात रखी, इस पर ना कांग्रेस पार्टी ने सहमति जताई, ना पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने। तो ऐसे में Arvind Kejriwal ने भी फैसला कर लिया कि जब तक पूरा विपक्ष जो है अध्यादेश को लेकर उनके साथ नहीं रहेगा तो Arvind Kejriwal इस विपक्षी पार्टी के गठबंधन का हिस्सा नहीं रहेंगे। और देखा यह जा रहा है कि जब दिल्ली के एलजी की जो सारी पावर है वो दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal के पास चली आती है, उसके बाद देखा जाता है कि BJP अध्यादेश लेकर आती है और वापस से जो सारी पावर है वो दिल्ली के एलजी के पास चली जाती है, जो कि तानाशाही बताया जा रहा है। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने कहा कि कोर्ट के फैसले का सीधे सीधे तौर पर सरकार ने अवमानना किया है। हालांकि विपक्षी पार्टियों का जिक्र कर लें तो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, इसके अलावा तेजस्वी यादव, उद्धव ठाकरे, तमाम पार्टी के नेताओं ने एक और जहां Arvind Kejriwal का समर्थन तो किया, लेकिन कांग्रेस पार्टी या अन्य राजनीतिक पार्टियां Arvind Kejriwal का समर्थन नहीं कर रहे हैं। तो क्या अध्यादेश BJP वापस लेगी? क्योंकि ये कहा जा रहा है Arvind Kejriwal की तरफ से कि इस पूरे मुद्दे को एक बार फिर कोर्ट में उठाया जाएगा और क्या कोर्ट से Arvind Kejriwal को राहत मिल पाएगी? आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।